दोस्तों, मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ उसमें कोई कट नहीं होता, तो कई बार फंबल भी हो जाते हैं। स्पॉन्टेनियस होता है विचार, तो शब्द नहीं मिल पाते, शब्दों का अभाव हो जाता है या थोड़ा विलंब से आते हैं, जिससे आपको लगता है कि अरे यार मैं फंबल कर गया। लेकिन यकीन मानिए, आप मेरा वीडियो ध्यान से देखेंगे तो आपको एक पूरा कंटिन्यूटी मिलेगा वीडियो में, कोई इसमें कट एडिटिंग नहीं होता है। ये जो भी विचार होते हैं मेरे स्पॉन्टेनियस विचार होते हैं, मैं बोलता जाता हूँ। मेरे वीडियो में कोई भी कट नहीं होता। मैं जो भी वीडियो में अपना लिंक डालता हूँ अपने चैनल का, वो मैं इस वीडियो में बोल के उसमें कट करके एडिट को उतना ही डालता हूँ, उससे ज़्यादा मेरे वीडियो में कोई एडिटिंग नहीं मिलेगा। मैंने आज तक जितने भी वीडियो बनाए, 99% वीडियो में मैंने एडिटिंग नहीं किया है। कभी ज़्यादा फंबल हो गया तो काटा होगा, वो अलग बात है। तो मैंने ये बताने के लिए प्रयास किया कि अगर किसी को ऐसा लगता है, किसी ने मेरे को बोला था कि आप वहाँ फंबल हो गए थे, इसकी वजह से मैं बोला। कई बार होता है कि शब्द नहीं मिलते, जिससे कि आप उस बात को बोलने में कई शब्द की ज़रूरत होती है, तो दो शब्द बोला, एक शब्द मेरे दिमाग में नहीं आया उस वक्त, तो मैं उसको याद करने में फंबल कर गया। लेकिन इसके लिए क्षमा चाहता हूँ। लेकिन ये भी समझने का प्रयास कीजिए, मेरा वीडियो स्पॉन्टेनियस होता है, कोई कट एडिटिंग नहीं होता कि मैं चार लाइनें बोला फिर कट करके दूसरी एडिट करके चार लाइनें बोल दिया, ऐसा नहीं है। मैं बोलता रहता हूँ जो मेरे दिमाग में चलता रहता है। चूँकि मैं वीडियो बनाता हूँ तो एक बाउंड होता है कि मतलब जो सब्जेक्ट पे बना रहा हूँ उसी में रहना चाहिए। क्योंकि पहले अगर आप मेरे अर्लियर वीडियो में जाएंगे तो मैं आधा आधा घंटा तक बोलता रहता हूँ, एक एक घंटे का भी वीडियो बनाया है जिसमें कोई कहानी भी नहीं है, तो मैं काफ़ी बोल सकता हूँ। लेकिन चूँकि वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाते हैं, और दूसरी एक और चीज़ है कि मेरा, मैं कोई यूट्यूबर नहीं हूँ, मेरे, मैं जॉब करता हूँ, मेरी अच्छी नौकरी है। मैं अपने सुकून के लिए और आपको कुछ बांट सकूं जिससे आपको रास्ता या ज्ञान मिल सकता है, इसको ज्ञान तो बोल नहीं सकते, जो भी मिल सकता है आपको, तो मेरे को भी सुकून मिलता है। किसी ने अगर मेरे को वो पूछ लिया जी आपका वीडियो अच्छा लगा तो मेरे को अच्छा लगता है, इसलिए बनाता हूँ। तो चलिए इस नए वीडियो को एक नए तरीके से शुरुआत करते हैं। आपने ये ज़िंदगी में कई बार सुना होगा, आप जब बच्चे होते हैं तो कोई भी चीज़ ज़िंदगी में आप अगर पाना चाहें तो हड़बड़ाहट में नहीं होता, तो हड़बड़ी में सब गड़बड़ी होता है। आप लिखने भी जा रहे हैं, आप बहुत जल्दी जल्दी लिखने के प्रयास करेंगे तो चार चीज़ें लिखेंगे, चार चीज़ें भूल जाएंगे।
तो आज का जो कहानी है इसी से संबंधित है कि हम कोई भी कार्य करते हैं तो इतनी हड़बड़ी में क्यों करते हैं जो हमारे उस कार्य को नुकसान पहुंचाता है या वो कार्य उस तरह से करने में रोकता है जैसा हम कि हम चाहते हैं कि ऐसा होना चाहिए। लेकिन उसके पहले मेरे चैनल का एक छोटा सा वीडियो है जिसको ज़रूर देखिए और उससे आपको और जो लोग नए जुड़ रहे हैं उनको भी पता चलेगा मैं किस तरह का वीडियो बनाता हूं। और मेरे चैनल
चैनल को और बेल आइकॉन दबाइए ऑल वाले पर, ताकि ऐसे ही और भी अच्छे अच्छे वीडियोस जो कि इस चैनल पे अवेलेबल हैं आप उनको देख पाएँ और ज्ञान की वर्धक की जो बातें हैं आपको भी वो सब सुनने को मिले। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को या इस चैनल को शेयर करिए, जो भी आपको पसंद आता है उसको लाइक करिए, शेयर करिए अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में, और लाइक के साथ में, शेयरिंग के साथ में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपके कमेंट, रिव्यू
करता हूं, इससे पता चला होगा कि मेरा चैनल किस लिए है। चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक बार की बात है, एक गांव में एक व्यक्ति रहता था, बहुत आलसी था। अब इस कहानी के दो पार्ट हैं। एक गांव में एक व्यक्ति रहता था जो बहुत ही आलसी था। वो काम करने से बहुत कतराता था। उसके घर वाले परेशान कि भाई तुमको उठ के काम करना चाहिए, कुछ तो करो, कुछ कमा के लाओ या कुछ भी करो। लेकिन वो बंदा काम ही करने को राजी नहीं चाहता। वो सोचता था कि मतलब ऐसे ही सब कुछ मिल जाए। होता है ना कि बैठे बैठे सब कुछ मिल जाए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। होता होगा किसी के लाइफ में, लेकिन ऐसा मान के चलिए ऐसा होता नहीं है। अगर ऐसा मान लिए तो आपके जीवन के प्रयास करने में बाधा होगा। कोई पैसे वाले के घर में या सफल आदमी के घर में पैदा होके अच्छी लाइफ जी रहा हो, उससे आप अपनी तुलना करके आगे बढ़ेंगे तो आप अपनी पैरों पे कुल्हाड़ी मारेंगे। इसी कहानी का दूसरा पार्ट है कि उसी गांव के छोर पे एक बूढ़ा साधु रहता था। जब भी कोई उधर से गुजरता था तो एक बात बोलता था, जो आए उसको सब मिलेगा, जो मेरे पास आएगा उसको सब मिलेगा। ये बोलता रहता था। तो लोग बोलते थे पागल है, और लोग चले जाते थे। उधर से वो बैठता रहता था और बोलता रहता था। उसका ये ये स्टेटमेंट हमेशा रहता था, वो यही बोलता था और गांव वाले सारे लोग इग्नोर के चले करके चले जाते थे। लेकिन वो बंदा भी जाता था, वो जो आलसी व्यक्ति उधर से गुजरता था हमेशा, लेकिन वो भी ध्यान नहीं देता था। किसी ने उसको बोला जे वो जो बूढ़ा साधु बैठता है ना गांव के बाहर, बड़ा पहुंचा हुआ आदमी है, उसके पास सही में कोई शक्ति है कि आप जाओगे तो आपका काम सफल हो जाएगा। तो वो आलसी आदमी को लगा यार ऐसा कोई काम बता दे जिसमें कि मेरे को कुछ करना भी ना पड़े और मेरे को फ़ायदा भी हो जाए। उसको अब एक आशा की किरण दिखी, तो वो, वो साधु के पास पहुंचा। साधु ने उसको देखते ही बोला कि जो मेरे पास आएगा उसको सब कुछ मिल जाएगा। तो बोला जी बाबा जी, पैरों पे आके गिर पड़ा, कह रहा कि आप मेरे को बताइए कि आप जो आएगा कैसे मिल जाएगा मुझे। कह रहा मैं जो चाहूँगा ना वो आप तुमको दे सकता हूँ और तुम पा भी सकते हो, हीरे मोती सब कुछ पा सकते हो। कह रहा बाबा जी आप कोई उपाय बताइए कैसे पा जाऊँ, मेरे को तो केवल लग रहा है कि नहीं मिलेगा मेरे को कुछ। कह रहा बस कुटिया के अंदर आओ। लेके गया झोपड़ी के अंदर और उसने एक जगह पे बैठाया उसको, बोला ये आंख बंद करो और पाँच मिनट ध्यान लगाओ और केवल अपने बारे में सोचो, फिर मैं तुमको बताऊंगा। तो उसको लगा चलो यार पाँच मिनट में करने में क्या जाता है, इसमें कुछ मेहनत तो है नहीं। वो बैठ गया। अब वो सोचने लगा कि बाबा क्या देगा, कोई जड़ी बूटी देगा, क्या देगा, क्या मंत्र देगा, कुछ ऐसा जादुई शक्ति दे देगा मेरे को कि मैं जो चाहूँ पालूँ। जब वो पाँच मिनट बैठा तो उसने बाबा ने एक पोटली में से हाथ डाल के निकाला और उसके हाथ पे रख दिया अपनी मुट्ठी और बोला ये मुट्ठी को दबा के रखो, पकड़ो और मैं खोलूंगा इसको, इस मुट्ठी को, और तुम उसको पकड़ लेना जो चीज़ दूंगा, और मैं कान में बोलूंगा मैं क्या दे रहा हूँ। तो बोला कि देखो ये हीरा है। अब हीरा बोला तो वो मुट्ठी उसके हाथ पे रखा, उसने पकड़ लिया, छोड़ा तो बोला देखो जिंदगी का धैर्य जो है तुम्हारे जिंदगी का हीरा है। तो बोला कि भाई दूसरी मुट्ठी, वो उसको लगा यार अब दूसरे मुट्ठी में क्या होगा, कंफ्यूज हो गया वो। उसने फिर पोटली में हाथ डाला और दूसरा अपना मुट्ठी उसके हथेली पे दूसरे हाथ पे रखा और बोला कि ये जो तुम्हारे मुट्ठी में है दूसरा चीज, ये मोती है, सतत प्रयास बिना डरे हुए, ये मोती है तुम्हारे जिंदगी का। उसने हाथ जब अपना खोला तो देखा तो कुछ नहीं हो, तो केवल बातें थी, लेकिन उस, उस आलसी व्यक्ति के दिमाग में बात घुस गई बोला बाबा मेरे को समझ में आया, आपने मन को शांत करने के लिए पाँच मिनट मेरे को बैठाया और बोला जी एक, एक जगह आप ध्यान लगाओ, और उसके बाद आपने जो चीज़ बोला मेरे को थोड़ा थोड़ा समझ में आया। वो बंदा वहाँ से चला गया, उसके ज़िंदगी में एक बदलाव आया। उसने धैर्य के साथ प्रयास किया और अपने ज़िंदगी में काफ़ी पैसा संपत्ति बना के आगे बढ़ गया। फिर वो बाबा के पास आया दो तीन साल के बाद और बोला उनके चरणों में गिरकर, आपने जो मुझे दिया वो दुनिया का सबसे बड़ा हीरा और मोती है। अगर इंसान इस चीज को समझ ले तो दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती उसको आगे बढ़ने से। दोस्तों यही हमारी जिंदगी का भी है फलसफा। अगर हम कोई भी कार्य करते हैं तो उस कार्य को सफल होने में टाइम लगता है। ऐसा नहीं होगा कि आपने कार्य शुरू किया आपको सफलता मिल गई। जैसे मान लीजिए हम लोग यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं, ऐसा नहीं कोई भी बहुत बड़ा यूट्यूबर होगा या यूट्यूब पे वीडियो जिसके मिलियन फॉलोअर हैं, ऐसा नहीं होगा कि उसने अभी चार दिन वीडियो डाला और फॉलोअर बढ़ गए और वो मिलियन में पहुंच गया, ऐसा नहीं। जितना मैंने देखा है, मैं जानता हूं, सालों से मेहनत कर रहे हैं, बिना थके बिना रुके। कई बार दुख भी होता है, व्यू नहीं आते, लाइक्स नहीं आते, आदमी कंफ्यूज हो जाता है कि अरे यार कोई देख नहीं रहा तो क्यों बनाए वीडियो। फिर भी जब आदमी उसमें लगा रहता है तो कहीं ना कहीं उसको रास्ता मिलता है और मंजिल में मिलता है, और ऐसे लोग आगे बढ़े। आपको एक दूसरा एग्जाम्पल दे रहा हूं। आप कोई भी पौधा लगाए किसी तरह का भी, तो आपको वेट करना पड़ेगा वो पौधे का अंकुर बाहर निकलने के लिए। ऐसा नहीं डेली आप खोदेंगे और देखेंगे बढ़ा कि नहीं, तो आप डेली खोद के तो उसको बाहर निकाल रहे हैं, उसको मौका नहीं दे रहे हैं उसको पनपने के लिए। कोई भी बीज आपने डाला तो उसको कम से कम टाइम तो देना पड़ेगा ना उसके बीज को अंकुरित होने में, बाहर निकलने के लिए। आप डेली आप आज लगाया कल खोदे, अरे आज कुछ नहीं बढ़ा, फिर परसों खोदे, खो, तो उसको ज़मीन के साथ जुड़ने का मौका नहीं दे रहे हैं। तो सबसे बड़ा क्या चीज़ है, धैर्य रखना चाहिए। प्रयास के साथ धैर्य बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में। अगर यही आप अपने जीवन में अपना लेंगे ये मंत्र, तो मैं उम्मीद करता हूं कि कोई भी कार्य घर का कार्य हो, बाहर का कार्य हो, परीक्षार्थी जो होते हैं, स्टूडेंट होते हैं, उसके एग्ज़ाम्स हो, वो एक रास्ता उनको मिलेगा आगे बढ़ने के लिए और नंबर या जो भी उनको सफलता चाहिए उसको पाने के लिए। ये सबसे बड़ा मंत्र है कि आप अपना प्रयास कीजिए, लेकिन जब भी आपको सफलता आपके मन मुताबिक नहीं मिलता है तो अपना धैर्य या पेशेंस को मत खोइए, आप लगे रहिए, एक ना एक दिन आपको सफलता ज़रूर मिलेगा। इसी लास्ट वर्ड के साथ मैं अपने वीडियो समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ ये आप लोग को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि जब भी मेरा वीडियो ऐसा आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिले और आप मेरे वीडियो से वंचित न रह जाएं। धन्यवाद दोस्तों।